तो फाइनली दोस्तों, आप सभी को जिस वीडियो का बेसब्री से इंतजार था, जिस वीडियो के लिए आप सभी के बहुत से कमेंट आ रहे थे, जिस वीडियो का आप सभी को मैंने देने का वादा किया था, तो फाइनली वीडियो आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, फाइनली कक्षा ग्यारहवीं के विषय फसल उत्पादन एवं उद्यान शास्त्र आपका जो चार जनवरी का जो अर्धवार्षिक का जो पेपर होने वाला उसके जो question है वो फाइनली आ चुके हैं। इस वीडियो में आपको मैं कक्षा ग्यारहवीं के विषय फसल उत्पादन का आपका जो चार जनवरी मतलब का जो कल का जो पेपर होने वाला उसका कंप्लीट यहाँ पर मैं क्वेश्चन पेपर बताने वाला हूँ, साथ ही उसका जो कंप्लीट सोल्यूशन वो बताने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा। अगर आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहते हैं तो आपका जो पेपर वो कल अच्छी तरह से जाने वाला है। तो यहाँ पर आपको जो भी question बता रहा बता रहा हूँ, यहाँ पर आपको जो भी question बताए जा रहे हैं वो question आप ध्यान से देखिएगा और उन्हें नोट कर लीजिएगा। तो आइए मैं आपको कक्षा ग्यारहवीं के फसल उत्पादन एवं उद्यान शास्त्र का आपको जो चार जनवरी का जो पेपर होने वाला है उसमें आपको कौन कौन से question पढ़कर जाना है वो मैं आपको बता देता हूँ। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आप सभी के पास दूसरी की वीडियो की नोटिफिकेशन आ सके, ठीक है। और वीडियो को लाइक नहीं वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर पहला और दूसरा दोनों पढ़ लीजिएगा, खासकर दूसरा वाला question तो पढ़ ही लीजिएगा। शुष्क खेती की परिभाषा दीजिए। तो यहाँ पर दोनों question आपको पढ़ के जाना है, विशिष्ट खेती के कोई दो शर्त और शुष्क खेती की कोई परिभाषा। दो नंबर में दोनों question पूछे जा सकते हैं, अथवा या अथवा में पूछा जा सकता है। इस चैप्टर से आपको दो नंबर के दो question पूछे जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर पहला और दूसरा तैयार कर लीजिए। शुष्क खेती क्या होती है? 50 सेंटीमीटर से मतलब 500 मिलीमीटर से कम वर्षा वाले क्षेत्रों में लाभ प्राप्त लाभप्रद फसलों के बिना सिंचाई के उगाना शुष्क खेती कहलाता है, ठीक है। फिर यहाँ पर विशिष्ट खेती के दो शर्तें आप तैयार कर लीजिएगा। उस बाद में आपको पूछा जाएगा विशिष्ट खेती किसे कहते हैं। तो यहाँ पर इसकी जो परिभाषा वो दी गई है, जब किसी खेती या फर्म में किसी एक ही फसल विशेष का उत्पादन पचास परसेंट या उससे अधिक हो तथा वही फसल उसकी आय का मुख्य साधन हो तो उसे विशिष्ट खेती कहते हैं। ये question आपको पूछा जाएगा कि विशिष्ट खेती किसे कहते हैं, या आपको पूछा जाएगा विशिष्ट खेती के कोई दो लाभ लिखिए। क्या पूछा जाएगा? विशिष्ट खेती के कोई दो लाभ लिखिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो विशिष्ट खेती के कोई दो लाभ है। फार्म पर उत्तम प्रबंध द्वारा इस व्यवसाय को रूप दिया जा सकता है, दूसरा भूमि का उत्तम उपयोग हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो सरल लगता है वो छः में से याद कर लीजिएगा। स्क्रीनशॉट ले लो, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। इसके बाद आपको पूछा जाएगा डाइवर्सिफाइड खेती को परिभाषित करके इसके कोई दो लाभ लिखिए। क्या कितने? दो लाभ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ऐसी खेती जिसमें फार्म का संगठन कई कई पदार्थों के उत्पादन के लिए होता है तथा इसमें से प्रत्येक प्रत्यक्ष रूप से आय के साधन होते हैं, डाइवर्सी क्या है डाइवर्सिफाइड फार्मिंग कहलाती है। इसके दो लाभ है, उत्तम फसल चक्र बनाकर उत्पादन बढ़ाया जा सकता है, दूसरा फार्म पर आय शीघ्रता पूर्वक एवं पूरे वर्ष बनी रहती है। तो फटाफट इस question को नोट कर लीजिए, ये question बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दो नंबर में आपको ये question हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा, ठीक है। नोट कर लो, फटाफट नोट कर लो। उसके बाद आपको कौन सा question पढ़ के जाना है, उसके बाद आपको पूछा जाएगा मिश्रित खेती वाला आपका चैप्टर, उसमें से दो नंबर का पूछा जाएगा। तो यहाँ पर आपको मिश्रित खेती किसे कहते हैं ये दो नंबर में पूछा जाएगा, और आपको पूछा जाएगा मिश्रित खेती के कोई दो लाभ लिखिए, ये दो नंबर में पूछा जाएगा। इस question में दो question बन रहे दो दो नंबर के। तो पहला तो यहाँ पर मिश्रित खेती किसे कहते हैं, और यहाँ पर मिश्रित खेती की परिभाषा दी है तो नोट कर लीजिए, और इसके जो दो लाभ यहाँ पर दिए गए तो नोट कर लो, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो, एक बार पढ़ोगे याद हो जाएगा, ठीक है।
उसके बाद आपको क्या पूछा जाएगा, यहाँ पर यहाँ पर घबराइए मत, इतना बड़ा question नहीं पूछा जाएगा। आपको यहाँ पर पूछा जाता है, इसमें से यहाँ पर आपको पूछा जाता है जैविक खेती की परिभाषा, यही वाला question आपको पूछा था, इसलिए मैंने नोट कर लिया था। साथ में अगर आप एक बार अगर आपके पास टाइम है तो सरकारी खेती, पूंजीवादी खेती और व्यक्तिगत खेती की परिभाषा आप पढ़ सकते हो। तो आप स्क्रीनशॉट ले लें यहाँ पर फटाफट, लेकिन जैविक खेती का आप तैयार जरूर कीजिएगा, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसका यहाँ पर आपको मैं टिक कर रहा हूँ, स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। इसके बाद आपको पढ़ के जाना है आपका जो नेक्स्ट चैप्टर उसमें से दो नंबर में पूछा जाएगा तो रंध्र अवकाश किसे कहते हैं, ठीक है। और इसके यहाँ पर आप देख सकते हो उत्तर क्या है, मृदा संरचना में मृदा कणों के बीच उपस्थित रिक्त स्थान को रंध्र अवकाश कहते हैं, ठीक है। जो मृदा की संरचना होती है इसमें जो मृदा के कण होते हैं उनके बीच उपस्थित जो रिक्त स्थान है, क्या है, खाली स्थान है, उसे ही रंध्र अवकाश कहते हैं, ठीक है। और यहाँ पर ये question पूछ लिया जाता है कभी कभी कि मृदा कणों के आकार अनुसार मिट्टी का वर्गीकरण कीजिए। तो यहाँ पर देख सकते हो मोटी रेत, बारीक रेत, सिल्ट या गाद या चिकनी या मिट्टी, ठीक है। तो आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। और इसके बाद आपको पूछ लिया जाता है कभी कभी ये वाला इतना इतना नहीं पूछता, ये वाला पूछता है मृदा जल से क्या समझते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मृदा कणों के बीच उपस्थित अवकाश में, मतलब जो रंध्र अवकाश है उसमें जमा जल द्वारा मृदा जल कहते हैं। कितना इतना ही है, बहुत सरल है, एक वाक्य एक वाक्य में पढ़ना है, ठीक है। दो नंबर एक वाक्य में दो नंबर दे रहा है तो आपको क्या है, पढ़ो फटाफट पढ़ो, यहाँ पर एक बार पढ़ो तो फटाफट पढ़ लियो, पढ़ो, पढ़ा एक दो तीन पढ़ा, ठीक है, पढ़ लिया तो याद हो गया होगा, स्क्रीनशॉट ले लो आप, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट चैप्टर आपका जो अम्लीय एवं क्षारीय वाला जो question है उसमें आपको यहाँ पर घबराओ मत, ये question पूछा जाएगा अम्लीय क्षारीय मृदा में दो अंतर, कितने अंतर, दो अंतर, कितने अंतर, दो अंतर, कितने, सिर्फ दो अंतर, कितने, दो, ठीक है। अम्लीय मृदा और क्षारीय मृदा, पहली परिभाषा लिखिए, इस प्रकार की मृदा नम तथा अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में पाई जाती है, ठीक है। ये शुष्क तथा अर्ध शुष्क क्षेत्रों में पाई जाती है। अब यहाँ पर सरल है, पीएच मान में यहाँ पर जो सात से कम है वो अम्लीय मृदा और जो सात से अधिक है वो क्षारीय मृदा, ठीक है, बहुत सरल है, इसमें क्या लेना देना, दो ही अंतर याद करना, भगाओ बाकी को, ठीक है। उसके बाद इसी प्रकार यहाँ पर लवणीय एवं क्षारीय मृदा में क्या है, इसमें भी दो अंतर याद करना है, पहला अंतर करो, दूसरा अंतर याद करो, ठीक है। आप नोट कर लो या ये वाला याद कर लो, ये सरल है। इसमें विनियम सोडियम की मात्रा पंद्रह परसेंट से कम और इसमें अधिक, ठीक है, बहुत सरल है, एक ही बार पढ़ोगे तो याद हो जाएगा। तो फटाफट इन question को स्क्रीनशॉट ले लीजिए, दो दो अंतर फटाफट पढ़ लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आपको पूछा जाएगा मृदा क्षरण क्या है, और यहाँ पर इसकी ये वाला हटाओ हटाओ, ये नहीं पढ़ना है। मृदा क्षरण क्या है, ये वाला बस इतना ही पढ़ना है। तो यहाँ पर इसकी परिभाषा मैं आपको बता रहा हूँ, फटाफट नोट कर लीजिए। मृदा क्षरण क्या आप यहाँ पर देख सकते हो, किसी बाह्य शक्ति जैसे जल, वायु एवं जीव जंतुओं द्वारा मृदा कणों का एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित होना मृदा क्षरण कहलाता है, ठीक है। नोट कर लिया, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। उसके बाद आपको क्या दूसरा question पूछेगा, जलीय, इतना है, ज़्यादा घबराओ मत, इतना है, जलीय कटाव को प्रभावित करने वाले दो कारकों के नाम लिखिए। कितने, दो, इतने सारे नहीं लिखना, सिर्फ दो लिखना है। तो यहाँ पर आप सभी याद कीजिए, उसमें से दो तैयार हो जाएंगे, ठीक है। फटाफट तैयार कर लीजिए इस question को। उसके बाद आपको ये वाला question जो पूछा जाएगा, परत क्षरण क्या है, ये question पूछा जाता है इतना, परत क्षरण क्या है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फटाफट इस question का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। उसके बाद आपको पूछा जाएगा, इसमें भी इतना घबराओ मत, इसमें ये question पूछा जाएगा देसी हल क्या है, बस इतना ही पूछा जाएगा। या पूछा जाएगा देसी हल के दो विशेषताएं, अलग अलग question है, कितना अलग अलग। देसी हल क्या है, दो नंबर, देसी हल की दो गुण विशेषताएं, दो गुण या विशेषताएं पूछो कुछ भी। तो यहाँ पर सबसे पहले आप देसी हल क्या है, देसी हल ऐसा कृषि यंत्र है जो बबूल, शीशम आदि वृक्षों की लकड़ी एवं लोहे के बने फार द्वारा स्थानीय कारीगरों द्वारा बनाया जाता है, जिसका उपयोग मिट्टी को चीरने, पलटने एवं उसे भुरभुरा बनाने में किया जाता है। अब इसके दो गुण या विशेषता याद किए तो सरल हम बड़ी नहीं याद करेंगे, छोटी याद करेंगे। क्या है, इसका उपयोग सभी प्रकार की भूमियों में किया जा सकता है। दूसरा, ये कम मूल्य में आसानी से तैयार हो जाता है, ठीक है। भगाओ इसको मत छोटे से याद करो, दो विशेषताएं, ठीक है। परिभाषा मैंने ऊपर पढ़ा दी, फिर यहाँ पर दो गुण बता दिए, और क्या होना, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पर पूछा जाएगा कल्टीवेटर की चार किस्मों के नाम लिखिए, तो कानपुर वाला, मे मेको मार्किक वाला, वावा वाला और कोयला हिंको। तो आपको दो तैयार करने हैं, दो कितने, दो, एक कानपुर वाला और मेको मार्की वाला, ठीक है, तैयार कर लीजिएगा, या वावा वाला, ठीक है। फिर आपको पूछा जाएगा हेरो क्या है, हीरो क्या है, हीरो नहीं, हीरो क्या है, ठीक है, इसके प्रमुख बात बताइए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, फटाफट ये कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद आपको क्या तैयार किया जाना है, इसमें अंतर क्या जो आपको मैंने ऊपर बताया हीरो तथा कल्टीवेटर, तो उसमें ऊपर लिखा है वही दो याद कर लो यार। क्वेश्चन आप तैयार करके जाइएगा, पहला वाला और दूसरा क्वेश्चन फटाफट इसका जो अंतर है वो याद कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पर क्वेश्चन तैयार किया जाना है, मक्का में खरपतवार नियंत्रण करने के लिए किसी खरपतवारशी नाशक का उपयोग करते हैं। तो यहाँ पर किस किस खरपतवारी खरपतवार नाशी का उपयोग किया जाता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो किसका उपयोग किया जाता है, यहाँ पर आप पढ़ लीजिए, फटाफट पढ़ लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर इसके बाद को, कौन सा क्वेश्चन आपको पढ़ के जाना है, बाजरा की खेती के लिए किस प्रकार की भूमि सर्वोत्तम मानी जाती है, तो कौन सी, हल्की बुलई दोमट मिट्टी, ठीक है। आप फटाफट ये वाला क्वेश्चन नोट कर लीजिए। इसके बाद आपको क्या तैयार कर जाना है, इसके बाद आपको तैयार किया जाना है ज्वार में लगने वाले किन्हीं दो कीटों एवं रोगों के नाम लिखिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पहला क्या है, ज्वार के कीट, तना छेदक, और ज्वार के रोग कौन से, ताने एवं तना मक्की भी इसमें, दाने एवं भुट्टों का कुंडुआ अर्घ रोग, ठीक है। फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए, यहाँ पर बोलने में कुछ हो गई मिस्टेक, लेकिन फटाफट आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट लीजिए, ठीक है। उसके बाद आपको ये तीनों क्वेश्चन तैयार किया जाना है। आलू में हरापन किस कारण से होता है, तो आलू के कंधों पर सूर्य का प्रकाश पड़ने के कारण वह हरे रह जाते हैं, ठीक है। आलू की फसल में लगने वाले दो कीटों के नाम लिखना है, ठीक है। फटाफट इन क्वेश्चनों को नोट कर लो। उसके बाद आपको पूछेगा टमाटर की खेती के लिए किस प्रकार की भूमि अच्छी रहती है, फटाफट ये वाला क्वेश्चन नोट कर लीजिए कि टमाटर की खेती के लिए किस प्रकार की भूमि अच्छी रहती है, फटाफट ये क्वेश्चन नोट कर लो। यहाँ पर इसका जो आंसर वो बता रहा हूँ। फिर यहाँ पर आपको ये वाला क्वेश्चन पढ़ के जाना है, कौन सा, मिर्ची की उत्पत्ति का स्थान, मिर्ची में तीखापन किस कारण से होता है, प्याज का वानस्पतिक नाम एवं कुल बताइए, प्याज वाला जरूर पढ़िएगा, प्याज का वानस्पतिक नाम पढ़ लीजिएगा फटाफट, ठीक है। और यहाँ पर जो क्वेश्चन दे रहा हूँ एक एक वाक्य के इसलिए पढ़ लीजिएगा, ठीक है। फिर यहाँ पर आपको पूछा जाएगा बहुवर्षीय गुलदाउदी की विशेषताएं कितनी, दो विशेषताएं, कितनी, दो। इसके यहाँ पर पहली विशेषता इनके पुष्प देखने में बहुत सुंदर लगते हैं और इनके पौधे छोटे एवं सुगठित होते हैं, ठीक है, नोट कर लो फटाफट। उसके बाद आपको यहाँ पर क्या है, गुलदाउदी के परासरण की दो विधियाँ लिखिए, तो बीज द्वारा और कर्तन द्वारा, ठीक है, फटाफट इसे नोट कर लो, यहाँ पर आप देख सकते हो। फिर आपको पूछा जाएगा गेंदा का परासरण किस प्रकार होता है, तो यहाँ पर फटाफट आप इसके यहाँ पर पढ़ सकते हो, गेंदा का बीज द्वारा ही पौधशाला में बोया जाता है, तब पश्चात तैयार पौधों की वांछित स्थान पर रोपाई की जाती है फटाफट। और हाँ, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार, बेल आइकन को प्रेस भी कर लो, क्योंकि इसके बाद आपको जो पार्ट थ्री वीडियो दी जाएगी उसकी भी नोटिफिकेशन आपके पास आना चाहिए। और यहाँ पर आप इसके बाद आप तीन नंबर चार नंबर के क्वेश्चन भी देख लीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपको ये वाला क्वेश्चन तैयार करके आना है। और अगर आप इसका PDF, अब बात आती है इतने क्वेश्चन अगर आप पढ़कर जाते हो तो आपका जो दो नंबर के जो क्वेश्चन है वो कवर हो जाएंगे। इतने चैप्टर अगर आपने यहाँ पर जितने क्वेश्चन बताए गए वो क्वेश्चन अगर आप पढ़कर जाते हो तो आप किसी भी जिले को आपके जो दो नंबर के जो क्वेश्चन हो आराम से कवर हो जाएंगे। और इसके बाद अभी जाकर आप तीन नंबर चार नंबर और पाँच नंबर के क्वेश्चन की वीडियो देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और हाँ, मेन बात तो रहेगी, अगर आप इसका PDF, अगर आप इसका PDF डाउनलोड करना चाहते हो तो आप Telegram channel Rupesh hap class join कर लीजिए। इसका जो PDF आपको Telegram channel Rupesh hap class पर मिल जाएगा। और अगर आपको कोई doubt या question है या ऑब्जेक्टिव से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पूछना है तो Instagram पर आकर Message कर सकते हो, Instagram की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो यहाँ पर अभी के लिए इतना ही। आप जल्दी जाइए वो क्वेश्चन की जो बाकी तीन नंबर चार नंबर पाँच नंबर सभी देख लिए। और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों से वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। और वीडियो चैनल को वीडियो को लाइक नहीं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो अभी के लिए इतना ही, बहुत जल्दी मिलते हैं, जय हिंद।